Hello friends, so welcome back to my channel. तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं English speaking course का नेक्स्ट लेसन। इसमें हम बात करेंगे Advise की। Advise देने के लिए should, must और ought to का कैसे यूज़ करते हैं इस वीडियो में हम देखेंगे। तो उससे पहले हम ये देख लेते हैं कि Advice और Advise है ना, दो वर्ड है हमारे पास। एक है A D V I C E और दूसरा है A D V I S E, advise. इन दोनों में क्या डिफरेंस है, है ना। तो जो Advice होती है उस वो एक नाउन है, वो वर्ब की तरह यूज़ नहीं होती है। और जो दूसरा है Advise, इसे ज पढ़ते हैं Advise, ये होती है एक्शन, ये होती है क्रिया। तो अगर हम कोई सेंटेंस बनाना चाहेंगे तो हम सेकंड वाले से यानी कि Advise से सेंटेंस बना सकते हैं। जैसे उसने मुझे सलाह दी, पास्ट इंडेफिनिट का बनाएंगे तो ही एडवाइज्ड मी, है ना, इसके सेकंड फॉर्म का यूज़ किया हमने, ही एडवाइज्ड मी। तो Advise की तीनों फॉर्म होती हैं, लेकिन Advice की नहीं होती, पहले वाले की नहीं होती। अगर उसका बनाना है हमने कि उसने मुझे सलाह दी तो हम मुझे ऐसे बनाना पड़ेगा, ही गेव मी Advice. और अगर हम Advice से सेंटेंस बनाना चाहेंगे कि भाई आपको वहाँ जाने की सलाह किसने दी, तो who advised you to go there. जैसे नेक्स्ट सेंटेंस है कि my friend advised me to follow doctor's advice. मेरे दोस्त ने मुझे सलाह दी कि मैं डॉक्टर की Advice को, सलाह को फॉलो करूं, मानूं। इसमें पहला जो है वो क्या है, एक्शन है, Advise, और दूसरा है Advice, तो दोनों में डिफरेंस है। और मैंने अपने डॉक्टर की सलाह को माना तो I followed the doctor's advice. तो सलाह देने के लिए है ना, पहचान क्या होती है हिंदी में, जैसे चाहिए, आपको ये काम करना चाहिए, तो उसके लिए हम लगाते हैं should. जैसे एग्जाम्पल्स हैं यहाँ पे, हमें सच बोलना चाहिए, इसमें चाहिए आ गया लास्ट में। उसे मेहनत करनी चाहिए, इसमें भी चाहिए आ गया, इसमें भी सलाह दे रहे हैं हम। आपको झूठ नहीं बोलना चाहिए, है ना, ये सलाह है जो आपको दी जा रही है। तो इस तरह के यहाँ पे सेंटेंसेस बनते हैं। तो इसके सेंटेंस स्ट्रक्चर जो होता है वो क्या होता है, सब्जेक्ट प्रोनाउन होता है और फिर उसके बाद should लगा देते हैं हम। सब्जेक्ट प्रोनाउन कोई सा भी हो, कोई सा भी सब्जेक्ट हो, आई हो, यू हो, we, they, he, she, it, कुछ भी, सबके लिए हम एक ही चीज़ यूज़ करते हैं यहाँ पे, should.
तो पहले हम देख लेते हैं अफर्मेटिव सेंटेंसेस कैसे बनाते हैं। तो इसका सेंटेंस स्ट्रक्चर होता है, सब्जेक्ट लगाएंगे, फिर हम Should लगाएंगे और फिर एक्शन की फर्स्ट फॉर्म। जैसे आपको सच बोलना चाहिए, एक सलाह है कि आपको सच बोलना चाहिए, तो इसके लिए हम लगाएंगे सबसे पहले you subject, फिर लगाएंगे Should, Should मतलब चाहिए, स्पीक द ट्रूथ सच बोलना है ना, एक्शन, तो you should speak the truth, आपको सच बोलना चाहिए। सेकंड एग्जाम्पल है जैसे हमें मेहनत करनी चाहिए, तो हमें के लिए लगाया वी और चाहिए के लिए लगाया Should. अब मेहनत करने के लिए बोलते हैं वर्क हार्ड, तो वी Should वर्क हार्ड, हमें मेहनत करनी चाहिए। थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं। जैसे पहला वर्ड है हमारे पास रिस्पेक्ट योर एल्डर्स, है ना। रिस्पेक्ट योर एल्डर्स भी बोल सकते हैं हम और बेटर्स भी बोलते हैं, है ना, अपने से बड़ों का सम्मान करना। तो जैसे आपको अपने बड़ों का सम्मान करना चाहिए, तो you should respect your elders या you should respect your betters. दूसरा है हमारे पास lose your temper. Lose your temper होता है गुस्सा करना, अपना आपा खोना। तो जैसे हमें अपना आपा नहीं खोना चाहिए, we should not lose our temper. जैसे आपको अपना आपा नहीं खोना चाहिए, तो you should not lose your temper. Next word है हमारे पास पुल अदर्स लेग। पुल का मतलब होता है खींचना, अदर्स मतलब दूसरों के, दूसरों का, और लेग मतलब पाँव, दूसरों का पाँव खींचना यानी कि किसी की टांग खिंचाई करना। तो they should not pull others leg, उनको दूसरों की टांग खिंचाई नहीं करनी चाहिए। नेक्स्ट वर्ड है लैंड हिम मनी। लैंड होता है उधार देना, पैसा देना, उसको उधार पैसा देना, है ना। तो जैसे लोगों को उसे पैसा उधार नहीं देना चाहिए क्योंकि वो लौटाता नहीं है, तो people should not, people should not lend him money. Next word है मेक एक्सक्यूजेस। मेक एक्सक्यूजेस मतलब होता है बहाने बनाना, तो उसको बहाने नहीं बनाने चाहिए, he should not make excuses. और एक और वर्ड है यहाँ पे speak ill of others. Speak ill of others होता है दूसरों की बुराई करना। स्पीक मतलब बोलना, इल मतलब बुरा, ऑफ मीन्स बारे में एंड अदर्स मतलब दूसरों के, तो दूसरों के बारे में बुरा बोलना स्पीक इल ऑफ अदर्स। तो जैसे उसको दूसरों की बुराई नहीं करनी चाहिए, तो she should not speak ill of others. Of का मतलब होता है बारे में, कई जगह ऑफ का मतलब बारे में भी होता है। अब हम देख लेते हैं यहाँ पे इंटेरोगेटिव क्वेश्चंस जो बनाते हैं, yes no question, yes no type के क्वेश्चंस कैसे बनाते हैं। उसके लिए सबसे पहले हम लगाएंगे Should, फिर हम लगाएंगे सब्जेक्ट और फिर लगाएंगे एक्शन, है ना। तो Should सब्जेक्ट कोई सा भी होगा उसके लिए Should का यूज़ करेंगे। जैसे क्या हमें झूठ बोलना चाहिए, तो हम यहाँ पे सलाह ले रहे हैं किसी से, है ना। तो Should we tell a lie, क्या हमें झूठ बोलना चाहिए।
क्या मुझे उसकी मदद करनी चाहिए? तो क्या के लिए लगाएंगे should, should I help him, क्या मुझे उसकी हेल्प करनी चाहिए। अब नेगेटिव सेंटेंसेस होते हैं, जैसे should not को शॉर्ट में बोलते हैं शुडंट, है ना, शुडंट। जैसे अगर हम ये बोलेंगे कि क्या हमें दूसरों को हर्ट करना चाहिए, हर्ट अदर्स का मतलब होता है दूसरों को, दूसरों की भावनाओं को ठेस पहुंचाना, हर्ट करना किसी को। तो should we hurt others, तो हम बोलेंगे कि नहीं, हमें दूसरों को हर्ट नहीं करना चाहिए, है ना, दूसरों को चोट नहीं पहुंचानी चाहिए। तो we should not hurt others. Next word है रेज द वॉइस, मतलब आवाज़ उठाना। तो should they raise their voice, क्या उन्हें अपनी आवाज़ उठानी चाहिए? तो अगर बोलेंगे यस में बोलेंगे तो yes they should raise their voice, उन्हें अपनी आवाज़ उठानी चाहिए। और नहीं उठानी चाहिए तो they shouldn't raise their voice, उन्हें अपनी आवाज़ नहीं उठानी चाहिए। अब हम देख लेते हैं इंटेरोगेटिव नेगेटिव। इंटेरोगेटिव नेगेटिव मतलब इसमें क्वेश्चन भी और नेगेटिव भी है। जैसे क्या आपको मेरी मदद नहीं करनी चाहिए, तो हम नहीं, क्या, क्या के लिए लगाएंगे should, फिर हम लगाएंगे, अ, सब्जेक्ट should you, फिर लगाएंगे not, should you not assist me, should you not help me. तो इसको हम शॉर्ट में लिख देते हैं should not को शुडंट। तो शुडंट यू असिस्ट मी, क्या आपको मेरी मदद नहीं करनी चाहिए, शुडंट यू असिस्ट मी। तो थोड़ा कुछ वर्ड्स के साथ हम प्रैक्टिस कर लेते हैं। जैसे पहला वर्ड है हमारे पास अवॉइड ईटिंग जंक फूड, है ना, जंक फूड खाने को अवॉइड करना चाहिए हमें, है ना, करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो should we avoid eating junk food, और क्या हमें नहीं करना चाहिए तो हम बोलेंगे shouldn't we avoid eating junk food, क्या हमें जंक फूड खाने को अवॉइड नहीं करना चाहिए। दूसरा वर्ड है हमारे पास put others down. Put others down का मतलब होता है दूसरे को नीचा दिखाना, ह्यूमिलिएट करना, है ना। तो should you put others down, क्या आपको दूसरों को नीचा दिखाना चाहिए। नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास कीप योर सेल्फ बिजी, अपने आप को बिजी रखना। तो क्या आपको अपने आप को बिजी नहीं रखना चाहिए? Shouldn't you keep yourself busy, shouldn't you keep yourself busy. Next word है leave your friend in the lurch. Leave your friend in the lurch होता है अपने दोस्त को मुसीबत में छोड़ देना। तो should you leave your friend in the lurch, क्या आपको अपने दोस्त को मुसीबत में छोड़ देना चाहिए? Should you leave your friend in the lurch? का आंसर आएगा you should not leave your friend in the lurch. तो फिर क्या करना चाहिए? Stand by your friend. Stand by का मतलब होता है साथ देना, अपने दोस्त के साथ देना। तो we should stand by our friends, जैसे हमें अपने दोस्त का साथ देना चाहिए। अब हम कुछ सेंटेंस बना, बना लेते हैं डब्ल्यू एच वर्ड से, है ना। तो इसमें भी वही करेंगे हम, क्वेश्चन वर्ड लगाएंगे, फिर should लगाएंगे, फिर सब्जेक्ट और फिर मेन वर्ब। जैसे भाई हमें क्या करना चाहिए, तो what should और फिर आई या we do, what should we do, मुझे क्या करना चाहिए, what should I do. तो कुछ सेंटेंसेस और बना लेते हैं इस पर। जैसे मुझे क्या करना चाहिए के लिए मैंने बता दिया आपको, what should I do. मुझे क्या कहना चाहिए, what should I से। उसे क्या खाना चाहिए, what should she eat, है ना। मुझे क्या खरीदना चाहिए, what should I buy. उसे आपको क्या पीना चाहिए, what should you drink. और मुझे क्या लाना चाहिए, what should I fetch. Next question word है जैसे when, when should I leave, मुझे कब जाना चाहिए। When should you start, आपको कब स्टार्ट करना चाहिए। When should you stop, आपको कब रुक जाना चाहिए। And when should he reach here, उसे यहाँ कब पहुँचना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन वर्ड है वाई, भाई मुझे वहाँ क्यों जाना चाहिए, why should I go there. हमें क्यों जाना चाहिए, why should we leave. मुझे उससे बात क्यों करनी चाहिए, why should I talk to him. हमें आवाज़ क्यों उठानी चाहिए, why should we raise the voice. मुझे उसे सलाह क्यों देनी चाहिए, why should I advise him. और आपको ध्यान क्यों देना चाहिए, why should you pay attention. Next word है वेयर, जैसे हमें कहाँ जाना चाहिए, वेयर should we go, है ना। हमें कहाँ ठहरना चाहिए, वेयर should we stay. हमें कहाँ रहना चाहिए, वेयर should we live. और हमें उसे कहाँ मिलना चाहिए, where should we see him. Next word है हमारे पास यहाँ पे हु। हु मतलब कौन या किसे। इसके लिए हम लगाएंगे हु, फिर, फिर लगाएंगे should और फिर एक्शन की फर्स्ट फॉर्म। जैसे वहाँ किसे जाना चाहिए, who should go there. ये, यह काम किसको करना चाहिए, who should do it. इस चीज़ को किसे फेस करना चाहिए, who should face it. उसकी मदद किसे करनी चाहिए, who should help him. पूजा, भगवान की पूजा किसे करनी चाहिए, who should pray to God. And bill किसको पे करना चाहिए, who should pay the bill. और एक वर्ड है हमारे पास बेल द कैट। मैंने पहले भी बताया था आपको, बिल्ली के गले में घंटी किसको बांधनी चाहिए, who should bell the cat, मतलब किसको खतरा मोल लेना चाहिए। नेक्स्ट वर्ड है जैसे हाउ, भाई मुझे वहाँ कैसे जाना चाहिए, how should I go there, है ना। हमें ये काम कैसा करना चाहिए, how should we do it. And हमें वहाँ कैसे पहुँचना चाहिए, how should we reach there. अब हम कुछ वर्ड्स देख लेते हैं जो इट से बनते हैं। जैसे क्या यह होना चाहिए, should it happen, तो यस यह होना चाहिए, it should happen. ये नहीं होना चाहिए, it shouldn't happen. यह कभी नहीं होना चाहिए, it should never happen again.
यह कब होना चाहिए, when should it happen. यह क्यों होना चाहिए, why should it happen. और यह कैसे होना चाहिए, how should it happen. तो अब हम देख लेते हैं कि must का यूज़ कैसे करते हैं। तो जहाँ पे भी मैंने should का यूज़ किया वहाँ पे हम must का यूज़ भी उसके साथ उसकी जगह पे कर सकते हैं। भाई should का यूज़ तो हम नॉर्मली है ना एक हल्के तरह से सलाह देने के लिए किसी को करते हैं, लेकिन must का हम यूज़ तब करते हैं जब हमको ये बोलना होता है कि आपको तो ये काम करना ही करना चाहिए, है ना, ज़रूर करना चाहिए मतलब। तो वहाँ पे लगाते हैं must या must not, और must not को शॉर्ट में बोलते हैं मसंट, है ना। तो जैसे क्या मुझे वहाँ ज़रूर जाना चाहिए, must I go there, तो yes you must go there, मतलब आपको तो वहाँ जाना ही जाना चाहिए, ज़रूर जाना चाहिए, तो you must go there. And you mustn't go there, आपको वहाँ ज़रूर ज़रूर नहीं जाना चाहिए, मीन्स आपको वहाँ जाना ही नहीं चाहिए बिल्कुल भी। Must तब लगाते हैं जब आपको हम, अ, हम सलाह दे रहे हैं कि आपको तो ये काम ज़रूर ही करना चाहिए। जैसे एक सेंटेंस है यहाँ पे, I must say this food is delicious. तो I must say का मतलब यहाँ पे हो गया कि मुझे कहना पड़ेगा कि ये खाना बहुत स्वादिष्ट है। You must come today, मतलब आज आपको आना ही आना पड़ेगा, आना ही आना होगा, है ना, ज़रूर आना चाहिए, मतलब you must come today. Next है you must see this movie. अगर हम किसी मूवी को कह रहे हैं कि ये बहुत अच्छी मूवी है, आपको ज़रूर देखनी चाहिए, तो you must see this movie. और जैसे ट्रैफिक रूल है तो आपको ट्रैफिक रूल का पालन तो करना ही करना चाहिए, तो you must obey the traffic rules. तो प्रैक्टिस करने के लिए आपको जहाँ पे भी मैंने should का यूज़ किया वहाँ पे आप must का यूज़ करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब देख लेते हैं ought to, है ना। Ought to का मतलब होता है कि आपको ये काम करना चाहिए। इसमें भी और should में भी बहुत ज़्यादा अंतर तो नहीं है, लेकिन जैसे हम बोलते हैं कि भाई, अ, है ना, मॉरल एजुकेशन देते हैं किसी को हम कि भाई, अ, आपको अपने बड़ों का सम्मान करना चाहिए, है ना, आपको पूजा करनी चाहिए, एक मॉरल एजुकेशन दी जाती है, तो वहाँ पे हम ought to का यूज़ कर सकते हैं। वैसे स्पीकिंग में या आजकल वैसे भी नॉर्मली अगर यूज़ कर रहे हैं तो वैसे भी कर सकते हैं। जैसे आपको अपने बड़ों का, अपने बड़ों को सुनना चाहिए, तो you ought to listen to your elders. आपको माफ़ी मांगनी चाहिए, you ought to apologise. आपको पता होना चाहिए, you ought to know. अब मैं कुछ वर्ड्स यहाँ पे आपको दे रहा हूँ, जैसे वन, है ना, एक वन हो गया, फिर हो गया सम के साथ ऐड करेंगे तो सम वन हो गया, एनी के साथ ऐड करेंगे तो एनी वन हो गया, फिर एवरी वन और नन, नो वन। तो अगर मैं ये बोलूँगा कि भाई हर किसी को, हर एक व्यक्ति को, हर एक इंसान को ये काम करना चाहिए, तो हम उसको ऐसे भी बोल सकते हैं वन should do it, है ना। जैसे one should do one's duty, एक इंसान को अपनी ड्यूटी करनी चाहिए। यहाँ पे वन का मतलब यहाँ पे हो गया कि हर एक इंसान को, है ना, one should do one's duty, एक इंसान को अपनी ड्यूटी करनी चाहिए।
अब क्या किसी को उसे बताना चाहिए, तो should anyone inform him, anyone का यूज़ कर लिया हमने यहाँ पे। यस, किसी को उसे बताना चाहिए तो हम बोलेंगे समवन should inform him, किसी को उसको इन्फॉर्म करना चाहिए। हर किसी को उसे इन्फॉर्म करना चाहिए, एवरीवन should inform him. और किसी को भी उसको इन्फॉर्म नहीं करना चाहिए तो no one should inform him. जैसे हर किसी को मेहनत करनी चाहिए तो एवरीवन should work hard. किसी को दूसरों को बदनाम नहीं करना चाहिए तो no one should defame others. Defame का मतलब होता है बदनाम करना, तो no one should defame others. तो आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, तो जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतनी ज़्यादा आपकी फ्लुएंसी आएगी इसमें। तो इस वीडियो को बीच-बीच में कहीं पे आप पॉज करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।